नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया ख़बर LIVE, आपके साथ मैं अनुव्रत शर्मा। खबर आ रही है उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले से।
दुकान में लगी आग, कई लाख का सामान हुआ राख। जी हां, क्षेत्र के भेड़ी डांडा ग्राम में अज्ञात कारणों के चलते आग लग जाने के कारण दुकान पूरी तरह से जलकर राख हो गई। फिलहाल कुछ लोगों के मुताबिक आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है, तो कुछ लोग आग लगने का कारण संदिग्ध बता रहे हैं। भेड़ी ग्राम निवासी राजेंद्र प्रसाद गुप्ता की जनरल स्टोर स्टेशनरी किराने की दुकान थी, जो कि पूर्वजों से दुकानदारी करते आ रहे थे। राजेंद्र प्रसाद व उनकी पत्नी चंद्रवती किसी काम से विवार गए हुए थे। रात्रि में विवार में ही रुक गए। तभी बीती रात्रि करीब लगभग 11:30 बजे मकान व दुकान में आग लग गई और रात्रि 12 बजे तक आग ने विकराल रूप धारण कर लिया, जिससे लोगों में कोहराम मच गया। पड़ोसी चंद्रभान यादव ने जब देखा तो मोहल्ले के लोगों को आवाज दी। सैकड़ों ग्रामीणों ने पानी डालना शुरू किया व 112 नंबर डायल कर पुलिस व थाना जलालपुर को सूचना दी। मौके पर पुलिस पहुंची। वहीं ग्रामीणों व पुलिस की मदद से रात्रि 2 बजे तक आग पर काबू पाया जा सका। मोहल्ले वासियों ने फोन द्वारा राजेंद्र प्रसाद को सूचना दी। तब तक राजेंद्र व उसका लड़का नीरज व पत्नी चंद्रवती पहुंचती, तब तक दुकान में रखा सामान जलकर राख हो गया। राजेंद्र प्रसाद गुप्ता ने बताया कि मेरी जिंदगी भर की कमाई जलकर राख हो गई, लेकिन आग लगने का कारण नहीं बता सके। दुकान में किराना, जनरल सामान व स्टेशनरी व 4 कुंटल अनाज व 12,000 के करीब नगद रुपया जलकर राख हो गया, जिसकी अनुमानित लागत 5 लाख से अधिक बताई जा रही है। मौके पर लेखपाल जयकुमार कुशवाहा ने जांच कर बयान दर्ज किए। इस विषय पर प्रभारी निरीक्षक विनोद राय ने बताया कि अभी लिखित में तहरीर प्राप्त नहीं हुआ है, तहरीर मिलने पर जांच कर कार्रवाई की जाएगी। हमीरपुर से इंडिया ख़बर LIVE के लिए पंकज कुमार शर्मा की एक रिपोर्ट।
हम लोग सब लोग बाहर थे। मोहल्ले वालों का फ़ोन पहुंचा कि आपके घर में आग लगी हुई है और तब वहाँ से हम गाड़ी करके आए, देखा तो सब जल के राख हो गया था। किराने की दुकान थी और जनरल स्टोर और बुक स्टोर।
अच्छा, तो कितने का नुकसान हुआ होगा?
करीब 7 लाख रुपए का।
आग लगने का कारण पता चला?
abhi tak तो नहीं चला।
आग लगने का कारण क्या है और आग पर आप लोगों ने कैसे काबू पाया?
जब हमने देखा तो यहाँ आग काफ़ी तेज़ी से जल रही थी। सारे मोहल्ले में दौड़कर सभी लोगों को जगाया। सभी लोग अपनी अपनी बाल्टियाँ लेकर आग अचानक पानी यहाँ पर डालने लगे और बड़ी मशक्क़त के 1-1.5 घंटे बाद इस आग में काबू पाया गया।
अच्छा, कितने का नुकसान हुआ होगा?
लगभग 5 लाख रुपए का नुकसान है।
अच्छा, ये।
किराने का भी सामान था, स्टेशनरी भी थी, जनरल स्टोर भी था, यानी इंसान की हर एक प्रयोग होने वाली वस्तुएं यहाँ पर मिलती थी।